Hello students, good afternoon. आज का पार्ट भाग है पार्ट्स ऑफ स्पीच। आज हम इसमें जानेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच के भेद कितने होते हैं, क्योंकि यही अंग्रेजी की मुख्य धुरी है, इसको जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो हम चलते हैं, देखते हैं। There are eight parts of speech. Part of speech के आठ भाग होते हैं। Noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। ये आठ भाग होते हैं। इसमें थोड़ा डिटेल देखते हैं। नाउन संज्ञा किसे कहते हैं? A noun is the name of a person, place or thing. जैसे राजू, पेन, टेबल, आगरा, अयोध्या आदि। नहीं, किसी भी दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसका नाम ना हो। तो हर चीज़ का कुछ कुछ नाम होता है, उसी नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा मतलब कोई भी नाम हो, बस किसी चीज़ का, किसी व्यक्ति हो, चाहे स्थान हो, चाहे वस्तु हो, उसका कुछ न कुछ नाम होता है, उसी नाम को ही संज्ञा कहते हैं। दूसरा है प्रोनाउन। प्रोनाउन मतलब होता है कि नाउन के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं, नाउन के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उसे प्रोनाउन कहते हैं। The word which is used in place of a noun, ऐसा शब्द जो नाउन के बदले में प्रयोग होता है उसे ही प्रोनाउन कहते हैं। प्रोनाउन कई प्रकार के होते हैं, जैसे he, she, they, it, I, we, ये सब एग्जाम्पल हैं। अब थोड़ा एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे है Ritu reads in class seventh. Ritu reads in class seventh, she is an intelligent student. Ritu कक्षा सात पढ़ती है, वह बहुत बुद्धिमान छात्रा है। अब यहाँ पर रितु तो नाउन हुआ, अब इनके बदले में, नाउन के बदले में प्रयोग किया सी, वह बहुत इंटेलिजेंट है, तो यहाँ पर सी क्या हो जाएगा, प्रोनाउन हो जाएगा। अगला टॉपिक है एडजेक्टिव। एडजेक्टिव क्या है? An adjective is a word which qualifies a noun or a pronoun. अर्थात नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताने वाले शब्दों को ही एडजेक्टिव कहते हैं। एडजेक्टिव नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बतलाते हैं। नाउन और प्रोनाउन को छोड़कर ये किसी और की विशेषता नहीं बतलाते हैं।
जैसे small, big, smart, beautiful, dwarf, cute, blind, ये सब एडजेक्टिव के एग्जाम्पल हैं। Example Sita is a cute girl. अब यहाँ पर सीता कैसी लड़की है? सीता नाउन है। अब नाउन की विशेषता बता रहा है, सीता कैसी लड़की है, गर्ल भी नाउन है, तो नाउन की विशेषता था क्यूट, ये क्यूट आपका एडजेक्टिव हो गया। वैसे Ram is a dwarf man, Ram एक बौना आदमी है, तो आदमी कैसा है, राम कैसा लड़का है, राम कैसा आदमी है, ड्वार्फ। ड्वार्फ क्या हुआ, ये ड्वार्फ ही हमारा हो जाएगा एडजेक्टिव। वर्ब, वर्ब किसे कहते हैं? A verb denotes an action, क्रिया कार्य को दर्शाती है, या हम यूँ कह सकते हैं किसी कार्य के होने या करने को ही क्रिया कहते हैं। जैसे read, sleep, go, reach, watch etcetera. Example, they reached Mumbai, वे मुंबई पहुंच गए। अब यहाँ कौन सा काम हुआ, पहुंचने का काम हुआ। पहुंचना नहीं, एक उनके द्वारा किया गया कार्य था पहुंचना, अब पहुंचना आपका वर्ब हुआ। वैसे अगला है बेबी इज वीपिंग, बच्चा रो रहा है। बेबी इज वीपिंग, बच्चा रो रहा है। यहाँ पर वर्ब कौन सा है, कौन सा काम हो रहा है, यहाँ पर वीपिंग का काम, रोने का काम हो रहा है, ये वर्ब हुआ। He reads novel, he reads novel, वो नॉवेल पढ़ता है, तो यहाँ पर कौन सा काम हो, पढ़ने का काम हो रहा, तो ये पढ़ना क्या हो जाएगा हमारा, ये हमारा हो जाएगा वर्ब हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें अगर वीडियो अच्छा लगा हो। धन्यवाद।